पीडित की शिकायत पर पीली भी जुनपत के थाना चोहानावाद छेत्र के कस्वा बिलई तिराहे पर स्वास्त विभाग की टीम के द्वारा लगबग एक महा पूर्व बिना रजिस्टेशन चल रहे सील किये गए मेडिकल स्टोर अस्पताल पर एक महा मेही स्वास्त विभा हुआ महरवान बिना किसी आदेश के सील किया गया अस्पताल खोला गया खुले अस्पताल की वीडियो हुई सोसल मीडिया पर वाइरल जानकारी देकर सामदा एक स्वास्त सकिंद प्रभारी कमलेस गंगवार मीडिया से बोले सील किया गया अस्पताल को खोलने के लिए सील किये गए अस्पताल के बारे में पूरी जानकारी थाना प्रभारी जहानावाद को दी गई थी मुखिच किश्या अधिकारी आलोक सर्मा के द्वारा भी नहीं दिया गया कोई भी जबाब सवालों के घेरे में खड़ा हुआ सुवास्त विवाद पुलिस की भी लापरवाई सामने आई आपको बता दें कि कोटवाली जहानावाद छेतर के ग्राम रमपुरा निवासी वीरेंदर पाल ने अधिकारीयों को दिये गए सिकायत पत्र में बताया कि इस अस्पताल में गर्ववती महला का गलत तरीके से लापरवाही करते हुए आपरेशन किया गया जिसमें नवजात बच्चे की मौत हो गई और गलत इलाज की वजह से गर्ववती महला की बच्चे दानी भी बाहर निकाल दी गई पीडित लगतार आरूपी डॉक्टर के खिलाफ मुकदमा दर्च करने के लिए अधिकारियों के यहां भटक रहा है मगर कोई भी जिम्मेदार अधिकारी अपनी जिम्मेदारी को नहीं जमज रहा है इनला परवाहा अधिकारियों की बजह से लगतार जनपत में जोले चाप डॉक्टर और बिना रजिस्टेशन के चल रहे अस्पतालों में गरीब अपनी जान के साथ हाथ दो रहा है वही स्वास्त विभाग जमकर अस्पताल को सील करने और खोलने का खेल कर रहा है कही ना कहीं कुछ तो गड़वड है भालु यह दो अब पर भाल यह अरो पर मैंने आप्रेशन कर वाया था बच्चा होना था बच्चे की मृतों हो गई दानी निकल गए उसकी मरीष की आज भी मरीश का लाज चल यह अर इसी केज में इसका नाम चेदा मेडी इस्टार नाम चेदा मेडी स्टार पाशियापुर जहनाबाद में अब आप क्या चाहते हैं? बना तो कारवाई जहाता हूँ बस